प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में आयोजित 2 दिवसीय केंद्र राज्य विज्ञान सम्मेलन का वर्चुअल तरीके से किया उद्घाटन। कहा, सॉल्यूशन, इवोल्यूशन और इनोवेशन का आधार है विज्ञान। प्रधानमंत्री ने देशवासियों से देश के वैज्ञानिकों की उपलब्धियों को जमकर सेलिब्रेट करने का किया आग्रह। राजस्थान दौरे पर गए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जैसलमेर में विजय स्तंभ पर पुष्पांजलि अर्पित की। तनोट माता मंदिर में की पूजा अर्चना। गृह मंत्री जोधपुर में भाजपा की ओबीसी मोर्चा की राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक के समापन सत्र को करेंगे संबोधित। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर आज से सऊदी अरब की 3 दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर। विदेश मंत्री के रूप में उनकी ये पहली सऊदी अरब यात्रा। समकक्ष के साथ राजनीतिक, सुरक्षा, सामाजिक और सांस्कृतिक सहयोग सहित समिति बैठक की करेंगे सह अध्यक्षता। किंग चार्ल्स तृतीय को आज आधिकारिक रूप से ब्रिटेन का नया सम्राट घोषित किया जाएगा। किंग चार्ल्स के स्वागत के लिए बकिंघम पैलेस के बाहर उमड़ा जनसैलाब। अपने संबोधन में किंग चार्ल्स ने जीवन भर राष्ट्र सेवा करने का लिया संकल्प। एशिया कप में खेले गए सुपर फोर के अंतिम मुकाबले में श्रीलंका ने पाकिस्तान को 5 विकेट से दी मात। वहीं दोनों टीम के बीच रविवार को होगी खिताबी भिड़ंत। और यूएस ओपन में नॉर्वे के कैस्पर रूड और स्पेनिश खिलाड़ी कार्लोस एलकराज के बीच होगी पुरुष एकल के का खिताबी भिड़ंत। सेमीफाइनल में कैस्पर ने रूस के कैरोन खचानोव को हराया, जबकि एलकराज ने अमेरिकी फ्रांसिस टियाफोए को दी मात। नमस्कार, DD News में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं असीम मिश्रा। शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में आयोजित 2 दिवसीय केंद्र राज्य विज्ञान सम्मेलन का वर्चुअल तरीके से शुभारंभ किया। देश में नवाचार और उद्यमिता को सुविधाजनक बनाने के लिए पीएम के अथक प्रयासों के अनुरूप ये सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है। ये अपनी तरह का पहला सम्मेलन है। इसका मकसद सहकारी संघवाद के तहत केंद्र और राज्य के बीच समन्वय और सहयोग तंत्र को मजबूत करना और विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार यानी कि एसटीआई के एक सशक्त इकोसिस्टम का निर्माण करना है। और इस मौके पर पीएम ने कहा कि आज का नया भारत जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान के साथ ही जय अनुसंधान का आह्वान करते हुए आगे बढ़ रहा है।
ज्ञान जब विज्ञान के साथ जुड़ता है, जब ज्ञान और विज्ञान से हमारा परिचय होता है, तो संसार की सभी समस्याओं और संकटों से मुक्ति का रास्ता अपने आप खुल जाता है। समाधान का, सॉल्यूशन का, इवोल्यूशन का और इनोवेशन का आधार विज्ञान ही है। इसी प्रेरणा से आज का नया भारत जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान के साथ ही जय अनुसंधान का आह्वान करते हुए आगे बढ़ रहा है।
साथ ही पीएम ने देशवासियों से देश के वैज्ञानिकों की उपलब्धियों को जमकर सेलिब्रेट करने का भी आग्रह किया।
जब हम अपने वैज्ञानिकों की उपलब्धियों को सेलिब्रेट करते हैं तो साइंस हमारे समाज का स्वाभाविक हिस्सा बन जाती है, वो पार्ट ऑफ कल्चर बन जाती है। इसलिए आज सबसे पहला आग्रह मेरा यही है, आप सभी राज्यों से आए हुए लोग हैं, मैं आपसे आग्रह करता हूं कि हम अपने देश के वैज्ञानिकों की उपलब्धियों को जमकर के सेलिब्रेट करें, उनका गौरवगान करें, उनका महिमा मंडन करें। कदम कदम पर हमारे देश के वैज्ञानिक हमें अपनी खोज के द्वारा इसका अवसर भी दे रहे हैं।
प्रधानमंत्री ने यह भी कहा कि कोविड टीकाकरण अभियान में वैज्ञानिकों की अहम भूमिका रही है। पीएम ने कहा कि आज देश में टीकाकरण का आंकड़ा 200 करोड़ के पार हो गया है। इसके पीछे हमारे वैज्ञानिकों का बहुत बड़ा योगदान है।
आज भारत अगर कोरोना की वैक्सीन विकसित कर सका है, 200 करोड़ से ज्यादा वैक्सीन डोज लगा सका है, तो उसके पीछे हमारे वैज्ञानिकों की कितनी बड़ी ताकत है। ऐसे ही आज हर क्षेत्र में भारत के वैज्ञानिक कमाल कर रहे हैं। भारत के वैज्ञानिकों की हर छोटी बड़ी उपलब्धि को सेलिब्रेट करने से देश में साइंस के प्रति जो रुझान पैदा होगा वह इस अमृत काल में हमारी बहुत मदद करेगा।
साथ ही पीएम ने कहा कि इस अमृतकाल में भारत को अनुसंधान और नवाचार का ग्लोबल सेंटर बनाने के लिए हमें एक साथ कई मोर्चों पर काम करना है।
इस अमृत काल में भारत को रिसर्च और इनोवेशन का ग्लोबल सेंटर बनाने के लिए हम सब ने एक साथ मिलकर के अनेक मोर्चों पर काम करना है। अपनी साइंस और टेक्नोलॉजी से जुड़ी रिसर्च को हमें लोकल स्तर पर लेकर जाना है। आज समय की मांग है कि हर राज्य अपनी स्थानीय समस्याओं के हिसाब से स्थानीय समाधान तैयार करने के लिए इनोवेशन पर बल दे।
और इस मौके पर केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा कि पीएम मोदी ने कई ऐतिहासिक फैसले लिए हैं। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री ने निरंतर विज्ञान और नवाचार को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है, जिसके नतीजतन आज देश के हर घर में तकनीक पहुंच चुकी है।
आपने अनेकों ऐसे ऐतिहासिक निर्णय लिए जिनको लेने का शायद पिछली सरकारों में साहस ना था। ये आप ही के कार्यकाल में संभव हुआ कि अंतरिक्ष विभाग पब्लिक प्राइवेट पार्टिसिपेशन के लिए खोल दिया गया। आज वो गगनयान की तैयारी कर रहे हैं। ये आप ही के कार्यकाल में संभव हुआ कि परमाणु ऊर्जा विभाग जॉइंट वेंचर्स की अनुमति प्राप्त कर नए संस्थान खोलने में लग गया। ये आप ही के कार्यकाल में संभव हुआ कि बायोटेक्नोलॉजी विभाग ने दुनिया का सबसे पहला डीएनए वैक्सीन ईजाद करके विश्व भर को उपलब्ध करवाया। ये आप ही के कार्यकाल में संभव हुआ कि पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने डीप ओशन मिशन प्रारंभ करके भारत के 7,500 किलोमीटर लंबे समुद्र तट के साथ बसे सागर के भीतर की अपार संपत्ति को खोजने का काम शुरू किया।
कुछ दूसरी अहम खबरें। राजस्थान के दौरे पर गए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज जैसलमेर में विजय स्तंभ पर पुष्पांजलि अर्पित की। और इसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री ने वहां तनोट माता मंदिर में पूजा अर्चना की।
विष्णु सूर्यसि विष्णु द्रोमसि व्याश्रमसि व्याश्रम भेदवा कुल देवता ग्राम देवता इष्ट देवता बातो देव मंगलाचार्य पवित्रम करो चाशनम जाम समाशते मस्तसे पुष्प कुंडलीं ओम अहं मा विष्णु राटमसि विष्णु संप्राशतो विष्णु सूर्यसि विष्णु द्रोमसि व्याश्रमसि व्याश्रम भेदवा कुल देवता मस्ततो मस्तते सर्वतावते गणे पूजा करिष्यामि विनियोग मे नमो नमः। हरि ओम जगेन जगमे जंतु देवतानि प्रथमानि प्रथमान्यासन तेन कमहिमान संगम चक्रुस राजदती नेत्रे विशोभिता अमुक्तांग कंकर निगृह्णपुरा दुर्गा दुर्गतिहारिणी भवतु रतनो लस्कुंडा ध्यान
और इसके बाद अमित शाह ने तनोट परिसर में सीमावर्ती पर्यटन विकास कार्यों का शिलान्यास किया। जैसलमेर के बाद गृहमंत्री जोधपुर जाएंगे, जहां वे भाजपा के ओबीसी मोर्चा की राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री जोधपुर में बीजेपी के बूथ अध्यक्ष संकल्प महासम्मेलन को भी संबोधित करेंगे।
सर्वाकामण्डाय द्वितीय श्वेत क्षमास्तु सर्वदोषिर्वतां विरोधेनं पूजानं द्वितीयं सर्वमन्त्रमयि सत्यास्वरूपिणि अजेणं पूजा संरम्भे करिसे विनियोग में नमो नमः।
विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर आज सऊदी अरब की 3 दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर जाएंगे। भारत के विदेश मंत्री के रूप में सऊदी अरब की उनकी ये पहली यात्रा होगी। 3 दिनों के इस यात्रा के दौरान जयशंकर सऊदी अरब के विदेश मंत्री Prince Faisal bin Farhan Al Saud के साथ राजनीतिक, सुरक्षा, सामाजिक और सांस्कृतिक सहयोग समिति की मंत्रिस्तरीय बैठक की सह अध्यक्षता करेंगे। दोनों देश के मंत्री द्विपक्षीय संबंधों की व्यापक समीक्षा भी करेंगे। यात्रा के दौरान डॉक्टर जयशंकर खाड़ी सहयोग परिषद के महासचिव के साथ भी मुलाकात करेंगे। दोनों नेता द्विपक्षीय संबंधों की समीक्षा करेंगे और उन्हें बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा करेंगे। विदेश मंत्री सऊदी अरब में भारतीय समुदाय के लोगों के साथ भी बातचीत करेंगे। पिछले कुछ वर्षों में राजनीतिक, सुरक्षा, ऊर्जा, व्यापार, निवेश, स्वास्थ्य, खाद्य सुरक्षा, सांस्कृतिक और रक्षा क्षेत्रों सहित भारत सऊदी अरब के संबंध काफी मजबूत हुए हैं। ये रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में भारत नेपाल सीमा के पास कल रात लगभग 1 बजे बादल फटा, जिसका प्रभाव पास के लगभग सभी गांवों पर पड़ा। इस घटना के कारण पास के धारचूला के खोटीला गांव में काफी नुकसान देखने को मिला है। पिथौरागढ़ के डीएम ने बताया कि लगभग 30 घर क्षतिग्रस्त हो गए और एक महिला की इसमें मौत हो गई। कोरोना संक्रमण के ताज़ा आंकड़ों पर नजर डालें तो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक देश भर में पिछले 24 घंटों में 5,554 मामले दर्ज किए गए। वहीं पिछले 24 घंटों में 6,332 मरीज उपचार करवाकर स्वस्थ हो चुके हैं, जिसके बाद देश में रिकवरी रेट 98.70% हो गया है। वहीं साप्ताहिक पॉजिटिविटी रेट वर्तमान में 1.80% दर्ज किया गया। दैनिक पॉजिटिविटी रेट 1.47% दर्ज की गई।
टीकाकरण की बात की जाए तो टीकाकरण का आंकड़ा भी लगातार बढ़ता जा रहा है। कोविड के खिलाफ सबसे प्रभावी हथियार के तौर पर शुरू किए गए टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक 214 करोड़ से अधिक टीकों की खुराक दी जा चुकी है। वहीं पिछले 24 घंटों में 21,63,000 से ज़्यादा कोविड टीके लगाए गए हैं। टीकाकरण अभियान देश में लोगों की कोविड से सुरक्षा का एक अहम माध्यम है और इसके उच्च स्तर पर लगातार समीक्षा और निगरानी की जा रही है। हावड़ा रेलवे स्टेशन पर फूड प्लाजा को एक बार फिर से खोल दिया गया है। पिछले 2 साल से यह प्लाजा कोविड के कारण बंद था। दुर्गा पूजा से पहले IRCTC की पहल पर इस फूड प्लाजा को फिर से खोला गया है।
हावड़ा जंक्शन भारत के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन में से एक है। रोजाना यहाँ से सैकड़ों ट्रेन चलती हैं। लाखों मुसाफिर रोज यहाँ आते हैं। जितना मशहूर ये स्टेशन है, उतना ही यहाँ का फूड प्लाजा भी। कोविड का असर 2 साल पहले इस फूड प्लाजा पर भी पड़ा और इसे बंद करना पड़ा, पर अब इस फूड प्लाजा की रौनक लौट आई है। Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited ने इसे फिर से शुरू कर दिया है।
यात्रियों को मैसेज देना चाहेंगे कि उनके लिए एक ये सुविधा दोबारा से शुरू हुई है, इसका इस्तेमाल करें ज़्यादा से ज़्यादा। और हम ये भी चाहेंगे अगर यात्रियों का इसके बारे में कोई फीडबैक है, कुछ सुझाव हैं इसको और बेहतर करने के लिए, तो वो हमें ज़रूर हमारी रेल मदद के थ्रू या हमारी वेबसाइट के थ्रू हमें सुझाव देते रहें।
दुर्गा पूजा से पहले फूड प्लाजा का फिर से खुल जाना यात्रियों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं है। दुर्गा पूजा के समय वैसे भी कोलकाता में देश भर से लोग आते हैं और ट्रेनों में भीड़ भी बढ़ जाती है। जो लोग इस फूड प्लाजा को मिस कर रहे थे वो अब बेहद खुश हैं, क्योंकि Howrah old complex railway station के इस फूड प्लाजा में यात्रियों को अपनी पसंद की हर चीज़ खाने के लिए मिल जाती है।
एक तो 2017 के बाद क्लोज़ होने के बाद ये एक नया हब है जो एक प्लेस में सब चीज़ हमें मिल रहा है, तो एक कंफर्ट जोन ही है हमारे लिए।
बहुत ज़्यादा मिस कर रहे थे और बहुत अच्छा हुआ ये खुल गया। सभी पैसेंजर्स के लिए जो भी ट्रैवल कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी था।
IRCTC की देखरेख में इस फूड प्लाजा में तरह तरह के फूड आइटम्स किफ़ायती दर पर उपलब्ध हैं। 24 घंटे तक ये फूड प्लाजा खुला रहेगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ आ सकें। हालांकि इसे सुचारू रूप से चलाने और इसकी क्वालिटी बनाए रखने में अधिकारियों को अभी काफ़ी चुनौतियां दिखाई दे रही हैं।
सबसे पहला चैलेंज तो ये है कि हम अपने रेल यूज़र को, पैसेंजर्स को स्वादिष्ट, क्वालिटी, हाइजीन, साफ सुथरा और रीजनेबल प्राइस में अच्छा स्वादिष्ट भोजन उपलब्ध करा सकें।
फूड प्लाजा के भीतर बैठकर खाने के अलावा यात्री ट्रेन में चढ़ने से पहले रास्ते के लिए भी यहाँ से पैक्ड फूड ले सकते हैं। करीब 2 साल पहले इसका खर्च नहीं उठा पाने के कारण IRCTC की ओर से इसे बंद कर दिया गया था, पर अब नए सिरे से एक निजी संस्था ने इस फूड प्लाजा की जिम्मेदारी ली है। Bureau report, DD news.
और यहाँ रुके एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप देखते रहिए DD news. और अब कुछ अंतर्राष्ट्रीय खबरें। किंग चार्ल्स तृतीय को आज आधिकारिक तौर पर ब्रिटेन का नया सम्राट घोषित किया जाएगा। ब्रिटेन के किंग चार्ल्स तृतीय ने महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के निधन के बाद कल राष्ट्र के नाम अपना पहला संबोधन दिया। किंग चार्ल्स ने अपने संबोधन में लोगों की आजीवन सेवा करने का संकल्प लेते हुए कहा कि वे इस पद पर रहते हुए संविधान और लोगों की रक्षा करेंगे। इस दौरान उन्होंने भावुक अंदाज में कई मौकों पर महारानी एलिजाबेथ को भी याद किया। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि रूस के खिलाफ जवाबी कार्रवाई के तहत खार्किव क्षेत्र में 30 से अधिक बस्तियों को मुक्त करा लिया गया है। ज़ेलेंस्की ने कहा कि यूक्रेन की सेना कई क्षेत्रों में सफलतापूर्वक सक्रिय अभियान जारी रखे हुए है। यूक्रेन ने एक रिपोर्ट में दावा किया है कि रूस ने पूर्वोत्तर सूमी क्षेत्र में एक अस्पताल को निशाना बनाया, जिसमें कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। नेपाल की राजधानी काठमांडू के सबसे बड़े धार्मिक उत्सवों में से एक है इंद्र यात्रा के अवसर पर बसंतपुर दरबार स्क्वायर के परिसर में हजारों श्रद्धालुओं ने हिस्सा लिया। काठमांडू में ये त्यौहार नेवारी समुदाय के द्वारा मनाया जाता है। इस त्यौहार को बौद्ध और हिंदू दोनों ही मनाते हैं। ये त्यौहार फसल और किसानों से जुड़ा हुआ है। इंद्र यात्रा के जरिए इंद्र से अच्छी बारिश और बेहतर फसल की कामना की जाती है।
न्यूयॉर्क में पोलियो वायरस का खतरा मंडराने लगा है। न्यूयॉर्क के गवर्नर ने कहा है कि पोलियो के खिलाफ टीकाकरण के प्रयासों में तेजी लाने का प्रयास किया जाएगा। स्वास्थ्य अधिकारियों ने 2 महीने से कम उम्र के बच्चों और नाबालिगों में वायरस के खिलाफ टीकाकरण पर जोर दिया है। अधिकारियों ने कहा कि पोलियो को पूरी तरह से रोका जा सकता है कि लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि इस वायरस से बचने के लिए बच्चों को उनका टीकाकरण हो। वहीं टीकाकरण वाले लोगों को बूस्टर डोज की खुराक भी प्राप्त करनी चाहिए। स्वास्थ्य अधिकारियों ने 90% निवासियों का टीकाकरण करने का लक्ष्य रखा है। बोलीविया के जंगलों में लगी आग के कारण 1 लाख से अधिक हेक्टेयर भूमि को काफी नुकसान पहुंचा है। दमकल कर्मी आग को बुझाने का काम कर रहे हैं। दमकल कर्मियों ने जानवरों को आग की लपटों से बचाने के लिए सुरक्षित जगहों तक पहुंचाने में मदद की है। खबर खेल जगत से है। श्रीलंका ने एशिया कप फाइनल से पहले सुपर फोर के मैच में पाकिस्तान को 5 विकेट से हरा दिया है। दरअसल ये दोनों टीमें पहले ही फाइनल में पहुंच चुकी हैं। रविवार को इन्हीं दो टीमों के बीच एशिया कप का फाइनल खेला जाना है। श्रीलंका की टीम 5 बार की चैंपियन है, जबकि पाकिस्तान ने 2 बार एशिया कप पर कब्जा जमाया है। श्रीलंका के कप्तान ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान की पूरी टीम 121 रन बनाकर आउट हो गई। जवाब में श्रीलंका ने 17 ओवर में 5 विकेट गंवाकर लक्ष्य हासिल कर लिया। टेनिस की बात की जाए तो साल के अंतिम ग्रैंड स्लैम यूएस ओपन में नॉर्वे के कैस्पर रूड ने पुरुष एकल के फाइनल में जगह बना ली है। देर रात खेले गए सेमीफाइनल में कैस्पर ने रूस के कारेन खचनोव को 7-6, 6-2, 5-7 और 6-2 से हरा दिया। वहीं पुरुष एकल के दूसरे सेमीफाइनल में तीसरी वरीयता प्राप्त स्पेनिश खिलाड़ी कार्लोस एलकराज ने जीतने में सफलता पाई। एलकराज ने अमेरिका के फ्रांसिस टियाफोई को 5 सेट तक चले संघर्षपूर्ण मुकाबले में 6-7, 6-3, 6-1, 6-7 और 6-3 से हरा दिया। इस जीत के साथ ही कार्लोस ने यूएस ओपन के फाइनल में जगह बना ली है। फाइनल में एलकराज का सामना नॉर्वे के कैस्पर रूड के साथ होगा। पोषण का ध्यान न रखना किशोरों में पोषण की कमी का सबसे बड़ा कारण बनता है। किशोरावस्था में कैसे मिल सकता है सही पोषण, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट के जरिए।
किशोरावस्था में संतुलित व पौष्टिक आहार लेना आवश्यक है, क्योंकि इस अवस्था में शरीर में कई तरह के बदलाव आते हैं, जिससे किशोरों की पोषण की आवश्यकता बढ़ जाती है। किशोरावस्था में पोषण की आवश्यकता होती है बेहतर शारीरिक विकास के लिए, हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए, हार्मोन में बदलाव के वजह से ऊतकों और अंगों के बेहतर विकास के लिए, अधिक शारीरिक श्रम करने के लिए और चयापचय प्रक्रिया को बेहतर बनाए रखने के लिए।
किशोर अवस्था में संतुलित भोजन बहुत ही आवश्यक है। एक थाली को अगर दो हिस्सों में बांट दिया जाए, एक हिस्से में जिसमें सैलड्स, सब्ज़ी और फल हों, तो इससे हमें विटामिन्स और मिनरल्स मिलते हैं। विटामिन्स का मतलब जैसे फोलिक एसिड, विटामिन B12 इत्यादि, और जो मिनरल्स हैं वो है लौह, जिंक, मैंगनीज़, मैग्नीशियम इत्यादि। और जो दूसरा हिस्सा है उसको भी दो हिस्सों में बांटें। उसका एक हिस्सा जिसमें सीरियल्स हों, अनाज जैसे कि चावल है या फिर गेहूं है, और दूसरा हिस्सा जो है वो प्रोटीन्स देता है, यानी कि दाल, अंडा, मीट इत्यादि। एक ग्लास दूध या दही ज़रूर हो जिससे हमें कैल्शियम मिलती है।
किशोरावस्था में किसी भी तरह की पोषण की कमी न सिर्फ किशोरावस्था में बल्कि आने वाले जीवन के लिए भी खतरा हो सकती है और कई समस्याओं का कारण बन सकती है। किशोरावस्था के दौरान सही पोषण न सिर्फ किशोरों के बेहतर शारीरिक विकास में उपयोगी है, बल्कि उनके आने वाले जीवन में कई बीमारियों से भी उनके बचाव में सहायक सिद्ध होता है। आवश्यक है कि किशोरावस्था में माता-पिता द्वारा पोषण और आहार को लेकर विशेष ध्यान दिया जाए, जिससे किशोरों का स्वास्थ्य बेहतर रहे। Kiran Bhardwaj, DD news.
तो इसके साथ ही इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।